Hello everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर आई हूँ। वीडियो को फुल वॉच करना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना और यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मैं घी गरम कर रही हूँ क्योंकि सर्दियों के दिन में घी जम जाता है तो इस तरह से हम गरम कर लेते हैं। चलते हैं नेक्स्ट टिप्स में।
हमारे यहाँ शादी जब स्टार्ट होती हैं तो वो देवउठान की एकादशी को होती हैं और उसे बनाना बहुत ही कठिन लगता है। तो उसके लिए मैंने एक ईयरबड ली है और ईयरबड से इस तरह से हम सीधी सीधी लाइन बनाकर बहुत अच्छी तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। किसी भी प्रकार की हम डिज़ाइन बना सकते हैं और मेरे साथ मेरा बेटा डिज़ाइन बनवा रहा है क्योंकि उसकी ड्राइंग मुझसे भी अच्छी है और इस तरह से हम दोनों ने मिलकर ये देवउठान की पूजा के लिए पाँच पांडव छठे नारायण बनते हैं और इस तरह से घर की जो एक आध चीज़ें भी होती हैं वो भी बन जाती हैं। तो देवउठान की पूजा हमारे यहाँ ऐसे की जाती है, आपके यहाँ किस प्रकार से की जाती है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो इस तरह से हमारे यहाँ ये बनाए जाते हैं। उसके लिए गेरू और जो हो खड़िया जो होती है उसका प्रयोग किया जाता है। जो मतलब बच्चे जो पढ़ते हैं चौक, आजकल उन्हें चौक बोलते हैं, उनका प्रयोग करके ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। अगर चौक ना हो आपके घर में तो चावल जो होते हैं, चावल को पीस के भी इन्हें बना सकते हैं। बहुत अच्छी तरह से ये बन जाते हैं। तो पहले हर किसी को नहीं आते थे, अब तो सभी घर में पूजा की जाती है तो सभी को आते हैं लगभग। हमारे इंडिया में इस प्रकार से देवउठान के दिन देवताओं को जगाया जाता है, उसके बाद पूजा की जाती है और उसके बाद हमारे घर में शादियाँ स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये प्रथा है और इस तरह से देवउठान बनाया जाता है और पूजा की जाती है।
पूजा में बहुत सारे फ्रूट रखे जाते हैं। आपके घर में जो फ्रूट हो वो रख दीजिए और गन्ना, शकरकंदी और सिंगाड़े, ये तीन चीज़ें तो ज़रूर ही रखी जाती हैं। तो जब देवउठान जगाया जाता है तो जो सूप होता है उसे जगाया जाता है। वैसे मैं पूजा करती हूँ, मैं जगाती नहीं हूँ, मेरी सासू माँ जी जगा देती हैं, लेकिन पूजा मैं अपने घर पर करती हूँ क्योंकि हम बाहर रहते हैं तो सारी प्रथा ऐसे ही करते हैं और इस तरह से हमारे यहाँ देवउठान बनाया जाता है। देखिए, हमने कितनी अच्छी ड्राइंग बनाई है। अगर आपको ड्राइंग बनानी नहीं आती हो तो आप ईयरबड से ट्राई करना, बहुत अच्छी ड्राइंग बनती है और मुझसे अच्छी मेरे बेटे की ड्राइंग है। और देखिए हमने किस तरह से पैर बनाए थे, तो ये देखिए पैर भी हमने बनाए हैं ड्राइंग करके, कितने सुंदर बने हैं। I think आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट टिप्स में आगे बढ़ते हैं।
देखिए, बच्चे कहीं पर भी अपना नाम लिख देते हैं और नाम को मिटाना बहुत ही आसान होता है। पहले पेन की राइटिंग जो है मिटती नहीं थी। देखिए, आप सैनिटाइज़र लीजिए और हल्के हाथ से इसे रब कीजिए और बहुत जल्दी से ये नाम मिट जाता है। आप कहीं भी लिखा हो पेन से तो आप डरना मत, इंक भी कहीं फैल जाती है तो आप सैनिटाइज़र का प्रयोग करके इंक को छुड़ा सकते हैं। देखिए, बहुत ही आसानी से ये छूट गया और मैंने यहाँ पानी का भी प्रयोग नहीं किया है। हल्का सा सैनिटाइज़र लगाया, उसके बाद यहाँ के जो दाग हैं वो छूट गए। इंक के जो दाग थे बहुत मुश्किल से छूटते थे। देखिए, नाम जो था बहुत ही आसानी से मिट गया। तो ये सैनिटाइज़र जो होता है बहुत ही कमाल की चीज़ है, घर में इसे रखना चाहिए और इससे बहुत सारी चीज़ों को हम क्लीन कर सकते हैं। तो ये जो बॉक्स था, ज्वेलरी बॉक्स, बहुत ही सुंदर बॉक्स है। और देखिए, मैंने इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है और ये कितना क्लीन भी हो गया है। इसकी डस्ट जो थी वो भी छूट गई है और देखिए बहुत प्यारा लग रहा है देखने में भी। और ये बिल्कुल ऐसा हो गया है जैसे मार्केट से हम न्यू लेकर आते हैं। तो इसमें जो थोड़ी बहुत मिट्टी भी लगी होती है वो भी सैनिटाइज़र से साफ़ हो जाती है, पानी की भी ज़रूरत नहीं होती। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। देखिए, अब मैं टी शर्ट पर पेन चलाकर दिखा रही हूँ। देखिए, इस तरह से जैसे पेन चलाने से हमारी टी शर्ट ख़राब हो जाती है। कभी-कभी बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो उनकी यूनिफॉर्म पर भी पेन के निशान जो होते हैं तो उसे छुड़ाने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। आपने देखा होगा छोटे-छोटे बच्चे होते हैं वो लगा लेते हैं। तो आज मैं वही आपके सामने प्रयोग करके दिखा रही हूँ। ये मैंने पेन से लिखा है और ये मैंने सैनिटाइज़र थोड़ा सा यहाँ लगाया है। फिर हल्के हाथ से इसे रब करना है। रब करने के बाद इसे हमने कपड़े से क्लीन किया। देखिए, इंक जो थी वो फैल गई है और फैलने के बाद इसके निशान जो हैं कम हो गए हैं। अब हम थोड़ा सा वाटर लेकर इसे साफ़ कर लेंगे। देखिए, मैंने पानी से इसे धोया है और ये जो इसके निशान थे सारे छूट गए हैं। मैंने निशान वाली जगह ही क्लीन की थी। लेकिन ये टी शर्ट का जो कपड़ा होता है ना बहुत ही सॉफ्ट होता है। थोड़ी इस पर हमें मेहनत ज़्यादा करनी पड़ी थी, लेकिन ये भी क्लीन हो गया है। सैनिटाइज़र से हम बहुत सारी चीज़ों को क्लीन कर सकते हैं। बच्चों की नोटबुक होती हैं और बच्चों की बुक होती हैं, वो जैसे स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं तो उसे भी हम क्लीन करके अच्छी तरह से लिख सकते हैं। आई थिंक ये टिप्स भी आपको बेहद पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट टिप्स में आगे बढ़ते हैं। देखिए, कभी-कभी क्या होता है, हमारे जो कंघे होते हैं हमें मिलते नहीं हैं, हम बार-बार ढूंढते रहते हैं, कभी कहीं ढूंढते हैं, कभी कहीं ढूंढते हैं, लेकिन नहीं मिलते हैं और खो जाते हैं। बच्चे भी कहीं रख के भूल जाते हैं। तो आज मैं आपके लिए कंघा रखने के लिए बहुत अच्छा सोल्यूशन बताऊंगी, जिससे कि आपके कंघे खोएंगे भी नहीं और आसानी से मिल जाएंगे। तो देखिए, बहुत सारे कंघे होते हैं, हर किसी के अलग-अलग कंघे होते हैं। तो उसके लिए हम एक सॉक्स लेंगे और सॉक्स को अच्छी तरह से
खोल कर उसके अंदर सारे जो हमारे कंघे होते हैं, कंघी होती हैं, उन्हें आसानी से रख देंगे, जिससे कि हमारे कंघे खोएँगे भी नहीं और आप जहाँ रखोगे वहाँ आसानी से मिल जाएँगे। तो है ना कमाल की टिप्स। आई थिंक आपको ये टिप्स भी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन कर दो, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये है बहुत ही कमाल की टिप्स। और आप मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हो और कौन सी टिप्स आपको बेहद पसंद आती है कमेंट में बताना। Thank you for watching.